एजी प्रोडक्शन के बैनर तले बन रही हिंदी फिल्म अंजाना इश्क का मुंबई में बड़े ही धुम धाम से मुरत किया गया तो वहीं इस खास मौके पर इस फिल्म के गानी की रेकॉर्डिंग भी की गई इस फिल्म के कहाने की बात करे तो ये एक रोमैंटिक फिल्म है इस मौके पर बॉल्यूड के कई जाने माने चेहरे नजर आए जैसे कि हम बात करें तो इस मौके पर सिंगर राजाहसन और मौमध अजीद मौजूद थे और इस फिल्म के लिए गाने गाए इस फिल्म के डिरेक्टर है संजीत रिगुनायत और जल्द ही इस फिल्म की शूटिंग शुरू हो जाएगी जाथा नहीं पता मुझे सिर्फ इस फिल्म का नाम बड़ा रोमांटिक है फिल्म बड़ी खुबसेद है नाम है अंजाना इश्क और मैं इसका एक नंबर गाने आया हूँ फिरोज भाई ने रिकॉर्ड करना है इसको फिरोज भाई ने इसका मेजिक दिया है फिल्म के बारे में अगर जाना है तो हमारे डेक्टर साब भी यही प्रह है संजीव जी जिनों ने ये बीड़ा उठाया है आप सबके सवालों का मेरे लिए सवाल यही अच्छा है कि मैं क्या करने आए तो मैं गाना गाने आया हूँ और मैं गाना करूंगा बीड़ लगर पेपी नंबर है एक अच्छा डांस नंबर है और पहली बार मैं फिरोज भाई के साथ इस तरह का गाले रिगॉड करूंगा पिकर इससे पहले हमने ऐसा गाना शाय ऐसा नहीं कि रॉम निक यह एक यह कहलो कि निया रॉक और अपस मुहमद अजीज साब का एक गाना रिकॉर्ड किया और मेरे छोटे बाई राजा संजी इनका में बहुत बड़ा फैन हूँ और मैं जब भी इनके साथ काम करता हूँ बोजे बहुत मदाता और एनरजी मिलते हैं और अभी हमारे राजा बाई आज़े हीरो भी बॉली वुड मे लेकर जाएं मिडिया का धन्यवाद और संजीब जी जिस लावल से इस फिल्म को डिजाइन किया मुझे उम्वीद है कि ये फिल्म इंशाला अक्टूबर फर्स बीक में शूट होने जा रही है यूपी और उत्राफंड में राजा असन जी की जहां तक बात है राजा असन में जब इस जाहरे को मापा देखता था थे उम्म已經 का श्यूट में इस वक्राइब 5 जा पू अचयों था तो मैं मंधा अजीन सही भर्स नवाद जो रहा हूं और यह हमारे जो संजीब तरिक खुनायज ही है इन रह बहुत बहुत शुक्र गुजार चुख हुं कि एक अच्छी चीज मार्किट में लेके आने जा रहे पूरी फिल्म को बुरा परिवागर दे सकता है। वैसे इससे पहले मैंने वंद्यमात्रम बड़ा फेमस हुआ था जब मैंने सारे गामा के दौरान गया था तो मुझे काफी लोग ने बदाईयां दी लेकिन दिल से करीब मेरे गाना और है जो मैं चाहूंगा कि मैं आप सब के यहां आपकी चैनल के ओडियन्स को डेडिकेट क है मेरे प्यारे वतन ए मेरे बिछडे चमन तुझ पे दिल कुर्बान तुही मेरी आरजू तुही मेरी आबरू तुही मेरी शांग सुफी सांगे कवाली है और ये एक आशिक दुहाई दे रहा है मजारों में जगा जगा गूम रहा है रो रहा है गिल गड़ा रहा है फर्याद कर रहा है बहुत अच्छा बनाए लड़का है अफरोज खान मीजिक डेक्टर और मुझे बहुत अच्छा लगा काना ये तुह कवाली पैटर्न में है सुफी सांग मुझे गाने में भी मज़ा आया और उम्मीद करता हूं कि अगर ये अच्छे डंक से रिलीज होगा तो ये जाना चलेगा भी कवाली तो देखिए आज जो आया है वो सब बात में आया मैं तो पचीस साल्ट कवाली गा रहा हूं मेरे त पूल है आपको याद होगा चलो आज खाजिया का संदल उटेगा ये सब कवाली हैं बहुत फेमास हैं तो मैं तो बरसों देगा रहा हूं मेरी तो बहुत पुरानी प्रैक्टिस है मर्द टांगे वाला मैं हूँ मर्द टांगे वाला मुझे दुष्मन क्या मारेगा मेरा दोस्त है उपर वाला मर्द टांगे वाला मैं हूं मर्द टांगे वाला मुझे दुछमन क्या मारेगा मेरा दोस्त है उपर वाला इतने गाने गाएं देजभक्ती भी कोई पैटन नहीं छोड़ा मैंने आर टाइप के गाने गाएं और देजभक्ती भी गाएं काफी तो करवा है अभी पॉपलर है बहुत वैसे ये आंति रंगा है ये शांति रंगा है मेरी जान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है मेरी जान तिरंगा है देखी सबसे पहले मैं अपरें दर्शकों को नमस्कार कहना चाहूँगी और इस वक्त मगीशकर स्टूडियो में ये मुजिकल महूरत है फिल्म अंजाना इश्क के तो ये शुरुआत जो हम लोग कर रहे हैं म्यूजिक से गानों से कर रहे हैं और इस फिल्म के जो डिरेक्टर है संजीव तरी गुनियाद फिल्म का नाम है आप लों को पता ही होगा शाहिए अंजाना इश्क तो इश्क से लेकिन जब फिल्म बनेगी इसी कहानी लोग देखेंगे पूरे देखेंगे तो अंदाजा आएगा कि अंजाना इश्क कैसे हो गया नाम संजीव कर रुनायत है और ये फिल्म है अंजाना इश्क जो एजी फिल्म्स के बैनर तरह बन रही है कि ये जो रिकार्डिंग चल अंजाना इश्क हरादनी इश्क करना चाता है लेकिन इस फिल्म में अंजाना इश्क है मेरी सभी डिरेक्टर प्रोडूसर कलाकार टेक्निशन्स सभी के लिए शुब कामना है ये फिल्म बने बहुत अच्छी बने सुपर्ड़िट हो सब लोग देखें एंजॉय करें बाक बहुत अच्छा रोल है और बहुत बढ़िया निवाओंगा मैं पूरी कोशिश करूँगा और इस रोल से मेरे करियर पर भी फरक पड़ेगा मुझे बहुत मेहनत करनी है और आखिर में मैं यही चाहूँगा कि ये फिल्म जल्दी बने जल्दी रिलीज हो और सब को पसंद ogo तो कोड़ूब ने को बहुता है और सकलया और सबस्दोंः है और इस तरे हम तरते है Stopp मेरा नाम कमर अंसारी ऐसा है पता अंजाना इश्क बनाने का इसलिए हम लोगों ने सोचा है क्योंकि यह स्टोरी अग्दम डिफ्रेंट बहुत सारी फिल्में हम लोगों ने देखी है और इस कहानी को जो हम लोगों ने इस पर सर्च किया सूचा हमने इसके बारे में तो पता चला कि यह डिफ्रेंट एक दम अलग हटके अंजाना इश्क को मेरे तफी डह सारी शूप कामना है ग्रेट विशिस खुब जल्दी अच्छे से श्रडूल में जाए एक दम वन श्रडूल शूट करें और धूम बचा है फिल्म मेरे ताव से ग्रेट विशिस